Class, good afternoon. आज हम आपको पढ़ाएँगे personal health. Health is the basic of human life. Only a healthy individual can reach at the top of success his life. Class, अगर आपको जीवन में, लाइफ में अगर आपको सक्सेस होना है तो आपको क्या है, पर्सनल हेल्थ आपको इम्प्रूव करना होगा। तो पर्सनल हेल्थ इम्प्रूव कैसे हो सकती है ये हम आपको बताएँगे। ये सारी जो हैबिट है पर्सनल हेल्थ की, ये हैबिट हमें क्या है बचपन से ही सीख लेनी चाहिए। बचपन से अगर आप सीख लोगे तो क्या है, आप हेल्दी बन सकते हो। और इसके साथ साथ अगर हम पर्सनल हेल्थ अगर मेरी अच्छी होगी तो हम बहुत सारी बीमारियों से क्या है बच सकते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो है वो cleanness of body organs. First है skin. Skin cover, cover the whole body of an individual and the also protect the inner muscles. Class, जैसे आप लोग को पता होगा कि आजकल का हमारा क्या है, पॉल्यूटेड है, तो इसमें बहुत सारे हमारे क्या है, डस्ट है, पसीना है, स्किन में आकर जम जाती है। तो उसको हमें साफ़ करते रहना। अगर हम साफ़ नहीं करते हैं तो बहुत सारी हमारे अंदर, बॉडी के अंदर डिसीज़ हो जाएगी। तो साफ़ कैसे करना चाहिए, हमें क्या करना चाहिए, डेली नहाना चाहिए। नहाने के लिए आपको क्या है, अच्छे साबुन, अच्छे साबुन को यूज़ करना चाहिए और रनिंग वाटर से आपको नहाना चाहिए। इन केस अगर आपको थकान बहुत लग रही है तो हल्का गर्म पानी से आप नहा सकते हो, लेकिन बहुत ज़्यादा गर्म पानी से क्या है, नहीं, अब नहीं नहाना चाहिए क्योंकि उसे आपके हार्मफुल हो सकता है बॉडी को। इसलिए क्या करना है, स्किन को आपको डेली आपको क्लीन करना है। सेकंड है हेयर। क्लास, जब आप घर से बाहर आप निकलते हो तो देखिएगा आपका हेयर जो है बहुत जल्दी गंदा हो जाता है। उसका रीज़न है कि हेयर जो धूल है, धूल के कण जो है हमारे हेयर में आकर बैठ जाते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना है, आपको हेयर को रोज़ साफ़ करना है। अगर आप साफ़ नहीं करते हो तो लीज मतलब जुएँ इसके अंदर हो जाएँगे जो हमारी हेल्थ को ख़राब करते हैं। आपको हेयर कैसे धोना है, शैम्पू अच्छा, अच्छा वाला शैम्पू, अच्छी क्वालिटी का जो शैम्पू हो वो यूज़ करना है। साथ में आपको ये नहीं करना आज मैंने ये शैम्पू यूज़ किया, आज ये कंपनी का यूज़ कर रहा है, कल उसका। अगर आप ऐसा करते हो तो आपके जो बाल हैं वो ख़राब हो जाएँगे। तो इसलिए आपके जो जैसा आपका हेयर है उसी के अकॉर्डिंग आपको रेगुलर आपको, आ, बाल को क्लीन करना है।
क्लास साथ में आपको वीक में आपको ऑयल भी लगाना है। ऑयल लगाने से क्या होगा, आप हल्की सी उसमें मसाज करिएगा, जिससे क्या है ब्लड का सर्कुलेशन जो है वो अच्छा हो जाएगा, जिससे आपके बाल जो हैं बहुत अच्छे और मतलब शाइनिंग करेंगे। इसके बाद आप अगर आपके हेयर में डैंड्रफ है तो डैंड्रफ वाला आप क्या है शैम्पू आप यूज़ करिए, जिससे आपको डैंड्रफ साफ़ हो जाए। थर्ड है ईयर, कान। जैसे आपने स्किन को साफ़ करना है, हेयर साफ़ करना है, वैसे ही आपको क्या करना है, कान को भी साफ़ करना है। तो कान को साफ़ करने के लिए आपको क्या, हमारा जो है एक नेचुरल जो है कान में एक वैक्स निकलता है, वो वैक्स क्या है जिससे हमारी जो बाहर की डस्ट है उसको आने से रोकता है। अब हमको क्या करना है, टाइम टू टाइम अपने कान को भी साफ़ रखना है। अगर हम साफ़ नहीं करते हैं तो हमारे क्या हेयरिंग मतलब सुनने में कुछ प्रॉब्लम आ सकती है। लेकिन साफ जो साफ पॉइंटेड ऑब्जेक्ट हैं should not be use the remove the waste material. मतलब आपको कोई भी, जैसे आप लोग क्या करते हो, बैठे हुए हो, पेंसिल कभी कान में डाल लिया, पेन डाल लिया, तो ये सारी चीज़ें हमको नहीं करनी चाहिए। अगर ऐसा करते हैं तो आपको ईयर में क्या है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ सकती है। फोर्थ है nails. It is a very necessary to keep the nails neat and clean. आप जो हमारा इंडियन कल्चर क्या है, हाथ से खाना खाना है। जब हाथ से हम खाना खाएंगे, अगर मेरे नेल्स बड़े हैं, उसमें जर्म से बैठ गया, डस्ट है उसके अंदर, तो क्या होगा, सारा खाना जो हम खाना खा रहे हैं वो भी क्या है, डस्ट उसके अंदर चला जाएगा। जब उसके अंदर चला जाएगा तो हमको बहुत सारी बीमारियां कर देगा, यहाँ तक कि हमारे पेट में दर्द है, ये सारी चीज़ें हमारे क्या प्रॉब्लम करेंगे। इसलिए हमें क्या करना चाहिए, nails should be cut at regular. आपको नेल्स जो है रेगुलर कट करना है। फिफ्थ है eyes. Eyes are really very important organs for everyone. Without eyes life because bleak. आपको मालूम है आइज़ आपके बॉडी में सबसे इम्पॉर्टेंट है, तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, use of cold water always good for clean of eyes. आपकी आँखों के लिए ठंडे पानी का आप आँखों को धो सकते हैं। साथ में आपको आँखों की एक्सरसाइज भी करनी है, जिससे हमारी आइज़ जो है वो हेल्दी बन सके। कभी भी गंदे कपड़े से या गंदे हाथों से आँख को नहीं छूना चाहिए। आइज़ को कैसे हम इम्प्रूव कर सकते हैं, इसके लिए आपको विटामिन ए और सी आपके खाने में होना कंपलसरी है। जैसे किसमें मिलता है, ये किसमें मिलता है, मिल्क में मिलता है, बटर में मिलता है, वेजिटेबल में मिलता है और पपाया में काफ़ी मिलता है। इसलिए आपको क्या है, ये सारी चीज़ें खूब सारी खानी चाहिए।
सिक्स है टीथ। क्लास जैसे स्किन है, हेयर है, ईयर है, नेल्स है, आइज़ है, वैसे ही हमें क्या करना है, टीथ को भी साफ़ करना है। टीथ को मॉर्निंग के समय और नाइट में दोनों ही समय पर आपको क्या करना है, टीथ को साफ़ करना है। Brush should be moved cross wise and up and down. आपको ब्रश कैसे करना है, अप एंड डाउन करके करना है। और तीन महीने के बाद ब्रश को क्या करना है, फेंक देना है, दूसरा ख़रीदना है। साथ में आप जब भी, अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो क्या होगा, दांतों में बहुत सारी बीमारियां हो जाएंगी, जैसे कीड़े लगना, पायरिया होना, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जो आपके लिए health के लिए नुकसान करती हैं। इसलिए क्या करना है, आपको दांतों की केयर करना है। सेकंड आता है एक्सरसाइज। क्लास एक्सरसाइज आप रेगुलर करना है। एक्सरसाइज करने से क्या होगा, हमारी बॉडी में एक ब्लड का सर्कुलेशन अच्छा हो जाता है। ब्लड का जब सर्कुलेशन अच्छा होगा तो हमारे बॉडी में अपने आप health होगा, प्लस आपका चेहरे में शाइनिंग आएगी। इसलिए हमें क्या करना है, एक्सरसाइज डेली करना है। एक्सरसाइज हम कब करना चाहिए, एक्सरसाइज इसके लिए हम आपको बता दें, या तो मॉर्निंग के समय करिए या इवनिंग के समय करिए। अगर मॉर्निंग में समय नहीं मिल रहा है तो इवनिंग में आप करिएगा। खाना खाने के तीन घंटे बाद आप एक्सरसाइज कर सकते हैं। एक्सरसाइज करते समय आपके कपड़े जो हैं वो लूज़ होने चाहिए, जिससे आप एक्सरसाइज जो है वो अच्छे ढंग से कर सकें। थर्ड है रेस्ट एंड स्लीप। क्लास जैसे हम पूरे दिन काम करते हैं, उस बीच क्या होता है, हमारे बहुत ही थकान हो जाती है। थकान को मिटाने के लिए हमें क्या करना है, रेस्ट एंड स्लीप, सोना है और आराम भी करना है। इससे अगर आप सो जाते हो, कभी आप देखिए जब आप सो जाते हो बहुत थक जाते हो, जब आप सो जाते हो तो सोने के बाद जब उठते हो तो ऐसा लगता है पूरी एनर्जी मेरे साथ है। तो हमें क्या करना है, साथ में आपको जैसे आपकी एज है कम से कम सात या आठ घंटे आपको डेली सोना है। सोने के लिए जो है रूम का जो रूम बेडरूम है वो एरी होना चाहिए, बहुत शोरगुल वाली जगह पर नहीं होना चाहिए। साथ में आपका टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा ना गर्मी हो ना ज़्यादा उसमें ठंडी होनी चाहिए। साथ में आपके जो कपड़े हैं वो लूज़ होने चाहिए और सोते समय कोई किसी चीज़ का भी आपका टेंशन नहीं होने, अगर टेंशन होता है तो आपको नींद नहीं आएगी, जो आपके लिए health को नुकसान करेगी। फोर्थ है clothes. We wear different clothes in different season.
जब गर्मी होती है तो हम लोग गर्मियों के कपड़े पहनते हैं, सर्दी होती है सर्दी वाले कपड़े पहनते हैं। लेकिन हम क्या करते हैं, कपड़ों को नीट एंड क्लीन पहनना चाहिए। स्पेशल करके under garments very neat and clean, उनको रोज़ साफ़ करना है और उसको धूप में सुखाना है, जिससे कोई भी जर्म्स या बैक्टीरिया जो है वो ख़त्म हो जाए। साथ में आपको जो कपड़े हैं आपको ऐसे नहीं पहनना है, बहुत ना टाइट पहनना है ना लूज़ पहनना है। आपको कपड़े ऐसे पहनना है जो आप जो, जो भी कोई काम कर रहे हो वो आप इजी वर्क से आप बहुत मतलब कोई प्रॉब्लम ना हो, ऐसे आपको कपड़े पहनना है। फिफ्थ है बैलेंस डाइट। क्लास अगर आपको health बनानी है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, बैलेंस डाइट लेनी है। ऐसा नहीं करना आज तो बहुत अच्छा खाना मिला है, मान सपोज आज हम कह रहे हैं आज हमारे घर में छोला भटूरा बनाए तो हमने बहुत सारा खाना खा लिया और दूसरे दिन अगर लौकी बनी है तो हमने खाना छोड़ दिया। हमको ऐसा नहीं करना, हमको खाना ऐसा खाना है जो बैलेंस हो, जिसमें न्यूट्रिशन हमको पूरा मिलता हो। तो हमको न्यूट्रिशन अगर पूरा मिलेगा, खाना अच्छा खाएंगे तो क्या होगा, हम हेल्दी बनेंगे। और जैसे रिकेट्स है, ब्लाइंडनेस है, बहुत सारी ऐसे बीमारियों से क्या है अपने आप को हम बचा सकते हैं। सिक्स है good posture. Class good posture means आपके खड़े होने का स्टाइल, आपका बैठने का, आपका लिखने का, आपका रीडिंग करने का, राइटिंग करने का, आपका पोस्चर कैसा है। अगर आप लेट के पढ़ते हो तो आपको आइज़ में प्रॉब्लम होगी, आप टेढ़ा मेढ़ा करके पढ़ते हो तो भी क्या है आपकी बॉडी जो है वो कहीं ना कहीं डिफेक्ट हो जाएगी, मतलब डिफेक्ट की मतलब हेल्दी कोई ना कोई इसमें डिसीज़ आ जाएगी। इसलिए आपको क्या है, आप जब भी आप बैठो, खड़े हो या पढ़ाई करो तो क्या है गुड पोस्चर करके ही आपको पढ़ना चाहिए। सेवेंथ है मेडिकल चेकअप। क्लास health के लिए हमें बनाने के लिए अपना कम से कम सिक्स या सेवन मंथ में आपको मेडिकल चेकअप कराना कंपलसरी है। मेडिकल, मेडिकल चेकअप हम कराते हैं तो इससे क्या होगा, हमारे अंदर बहुत से बीमारियां जो हो रही हैं उसको हम जल्दी से, आ, जल्दी से हम उसको जल्दी से पता चल जाएगा, जिससे हम उसका अच्छे ढंग से हम उसका क्या कर सकते हैं, ट्रीटमेंट कर सकते हैं। इसलिए सभी बच्चों को क्या करना है, सिक्स या सेवन मंथ में अपना मेडिकल चेकअप एक बार ज़रूर कराना चाहिए। एट्थ है प्रॉपर रिक्रिएशन मीन्स मनोरंजन। क्लास हम सारे दिन काम करते रहते हैं, इसके लिए फिर इसके बाद क्या होगा, हमको कुछ मनोरंजन चाहिए, कुछ तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, जैसे टीवी है, मोबाइल है, मैं आप कुछ अच्छा स्टोरी सुनिए, सिंगिंग है, डांसिंग है, म्यूज़िक है, या कोई भी ऐसा वर्क आप करिए जिससे आपको खुशी मिलती हो।
अगर आप ऐसा करते हो तो क्या है, आपका जो health है वो बहुत इम्प्रूव करेगी, क्योंकि माइंड में बहुत सारा टेंशन है। जब आप ये वाला वर्क करेंगे तो क्या है, टेंशन अपने आप जो है ख़त्म हो जाएगा। नाइन्थ है प्रॉपर हाउस। क्लास जितना आपको बताया है ऊपर, अगर आपका हाउस अच्छा है तो भी क्या है, आप हेल्दी बन सकते हैं। हाउस कैसा होना चाहिए, जहाँ पर क्या है एयर अच्छी आती हो, जहाँ पर भीड़ भाड़ ना हो, वहाँ पर जहाँ शांत हो, वहाँ घर हमारा क्या है हेल्दी होता है। हमें घर को ऐसे अरेंजमेंट करना चाहिए जहाँ पर लाइट आती हो प्रॉपर और, और क्या कहते हैं अरेंजमेंट जो हो, मॉस्किटो को जो है वो अरेंजमेंट ऐसा हो कि मॉस्किटो घर के अंदर ना आ सके, हमारा डोर ऐसा बना के रखना चाहिए। तो इसके लिए हमें क्या करना है, आप घर जो है बहुत नीट एंड क्लीन रखना चाहिए, जिससे हम क्या है बन सके, हेल्दी बन सके। क्लास ये जो नाइन आपको पॉइंट बनाया बताया है, उससे क्या है आप अपने आप को एक हेल्दी बना सकते हैं। We should not forget the health, it is really wealth is the word. Class आपकी health ही आपके लिए रुपया पैसा है, सब कुछ आपकी health है। क्लास आजकल आप लोग क्या है मोबाइल में है, कुछ लैपटॉप में होंगे, आप आँखों से ज़रूरत से ज़्यादा क्या है वर्क करते हैं, पढ़ाई भी कर रहे हैं, तो हमारी आँखों का यूज़ ज़्यादा हो रहा है। तो हम आँखों की एक्सरसाइज करके हम क्या कर सकते हैं, आँखों, आँखों को हम हेल्दी बना सकते हैं। इसके लिए हम आपको कुछ एक्सरसाइज बता रहे हैं, वो आप करिएगा। एक्सरसाइज आपको कब करनी है, जब या तो मॉर्निंग के समय कर सकते हैं या आप इवनिंग के समय कर सकते हैं। वैसे इसके लिए कुछ ऐसा कोई टाइम नहीं है, कभी जब आप भी आप फ्री हो तब आप एक्सरसाइज आप कर सकते हैं।
वहाँ क्या कर देते वहाँ पहुँच जाते हैं। आधा घंटा एक घंटे में चलो नीचे हो जाएगा।
ऐसे दो हज़ार लोग वो लोग क्या कहते हैं? इससे कम दो हज़ार लोग कॉमर्स इससे कम दो हज़ार लोग आर्मी इससे कम दो हज़ार लोग पुलिस इससे कम दो हज़ार लोग सबसे ज़्यादा दो हज़ार लोग कौन से हैं?